हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम गर्ग और मेरे किचन में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही इजी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी शेयर करने वाली हूं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं रेसिपी को बनाना।
तो चलिए गाइस शुरू करते हैं cholai ke laddu बनाना। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम चौलाई ली हुई है और ये रोस्टेड चौलाई है। तो इस तरीके की रोस्टेड चौलाई मार्केट में अवेलेबल है, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो 500 ग्राम ही मैं इसमें शक्कर का यूज़ करूँगी। तो मैंने यहाँ पर जैगरी पाउडर का इसमें यूज़ कर रही हूँ। तो ये शक्कर है, आप शक्कर की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 500 ग्राम इसमें शक्कर का यूज़ कर रही हूँ। तो इसको एक कढ़ाई में ऐड कर देंगे। अगर आप थोड़ा सा मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें 400 ग्राम शक्कर का यूज़ भी कर सकते हैं। और एक बड़ा गिलास मैंने इसमें पानी का ऐड किया है। मिक्स कर लेंगे इसको और एक बार अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद फ्लेम को हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसे शुगर सिरप को हम तैयार होने देंगे। और आप देख सकते हैं शुगर सिरप में एक बॉईल आ चुका है। तो फ्लेम को अभी भी मैंने हाई किया हुआ है। तो बॉईल आने के बाद इसको एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी अभी ये बहुत ज़्यादा पतला है। तो फ्लेम को हाई करते हुए मैंने इसको पका लिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इसमें झाग आ रहे हैं। तो इसका मतलब जो चौलाई का शुगर सिरप है वो हमारा रेडी हो चुका है। तो फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है। तो इस तरीके से आप इसको स्पैचुला से चेक कर सकते हैं। इसकी लास्ट की ड्रॉप आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा देर में गिरती है। तो इसको मैं बहुत एक भी तार की चाशनी हमें इसमें नहीं चाहिए, बस ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ठीक सा ये चिपचिपा इसमें हो जाए शुगर सिरप, तो तब तक ही आपको इसको पकाना होगा। तो चौलाई में इसमें शुगर सिरप को ऐड कर देंगे। तो धीरे धीरे आपको इसको मिक्स करना होगा और एक हाथ से आप इसको शुगर सिरप को इसमें ऐड करते जाएं, क्योंकि जब आप शुगर सिरप चौलाई में ऐड करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक आता है। तो हाफ चौलाई को मैंने कढ़ाई में ही ऐड कर लिया है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा छोटा बर्तन है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा भी टाइम नहीं लगता है इसको बनाने में। शुगर सिरप बहुत ही जल्दी से रेडी हो जाता है क्योंकि इसमें किसी भी तार की चाशनी नहीं बनानी होती। तो हाफ चुलाई को मैंने कढ़ाई में ही ऐड कर दिया है शुगर सिरप में। तो इसको मिक्स कर लेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो शुगर सिरप को मैंने स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लिया है, हाथों को अच्छे से क्लीन करते हुए इसको एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे, ये अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाए।
तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट शुगर सिरप इस पर मिक्स हो चुका है। तो इसके लड्डू बना लेते हैं। तो इस तरीके से आप छोटे या बड़े किसी भी साइज़ के लड्डू बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मीडियम साइज़ के लड्डू इसमें तैयार कर रही हूँ और बहुत ही परफेक्ट हमारा शुगर सिरप रेडी हुआ है। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बढ़िया ये लड्डू बनकर तैयार हुआ है। तो शुगर सिरप जब हल्का सा ठंडा हो जाए तब उसके बाद आप इस लड्डू को बना सकते हैं। और थोड़ा सा केयरफुली, क्योंकि शुगर सिरप बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है, तो इसको हल्का सा ठंडा हो जाए उसके बाद आप लड्डू की बाइंडिंग कर सकते हैं। तो देख ही सकते हैं कितने ज़्यादा परफेक्ट ये लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। और आप इसे किसी भी फास्ट में बनाकर खा सकते हैं और आप इसे विंटर में भी खा सकते हैं। ये विंटर में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। मेरी रेसिपी से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.
तो गाइज़ रेसिपी बनकर हमारी तैयार हो गई है। आपने देखा इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी रेसिपी से जुड़ा कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.